Hello my YouTube family, welcome back to my new vlog. कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे अपने घर पर। तो जी व्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ मैं। ये लेके आई थी ना मार्केट जब गई थी तो मैं वेलवेट का कपड़ा लेकर आई थी सोफ़े के कपड़े बनाने के लिए। तो यहाँ पर मम्मी आई हुई हैं और मम्मी को मेरी स्टिचिंग बहुत अच्छी आती है तो मम्मी मेरी हेल्प कर रही है। मुझे थोड़ी कम आती है, फिर मैंने सोचा चलो ख़राब ना हो जाए ना, तो इसीलिए मैंने मम्मी को बुला लिया था। तो यहाँ पे हमने नाप वगैरह लगा लिया है, अब मैं कट करूँगी और ये एज it is ही सोफ़े पे हम बिछा देंगे, क्योंकि ना इनको ना नीचे से वो नहीं करना पड़ता, मोड़ना नहीं पड़ता। तो एज it is मैं इसको इस तरह सोफ़े पे बिछाऊँगी। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि कैसे लग रहे हैं सोफ़े के कपड़े। तो मुझे तो कलर काफ़ी पसंद आया, आप लोग मुझे बताना कैसा लगा आपको। तो बस इसी तरह मैंने सोफ़े के सारे कपड़े बना दिए थे। साइज़ का ना एक्चुअली सारे साइज़ का काट काट के मैंने बनाया। तो यहाँ पे ये बच्चे डांस कर रहे हैं और मैंने इनकी वीडियो बना ली है। और बच्चे लीज़ा कोई है, आ, मेरे को नहीं पता, ब्लैक पिंक वालों जो बैंड है ना उनकी कोई लीज़ा वीज़ा है ना, उसके गाने पे कर रहे थे। और आप रियांश का पोज देख रहे हो, और ये पीहू अपना लीज़ा लीज़ा कोई गाना है, आ, वो मेरे को याद नहीं आ रहा, पता नहीं कौन सा गाना है। तो पीहू उस पर डांस करिए। रियांश का तो अलग ही चल रहा है और रियांश बहुत ही ज़्यादा प्यारा है। तो ये सोफ़े की लुक आपको पीछे दिख रही होगी, तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना आपको सोफ़े के कपड़े कैसे लगे, और ज़रूर बताना, भूल मत जाना। तो ये वाला इनोवेशन मैंने किया है छोटा सा, मेरे को लग रहा था काफ़ी दिनों से एक ही बिछा पाती थी मैं सोफ़े के कपड़े, तो अभी फ़िलहाल मैं दो लेकर आई हूँ। और रियांश का डांस देख सकते हो आप। और कमेंट में ये भी बताना बच्चों ने डांस कैसा किया। शाम को ना एक अलग सी एक्टिविटी हो जाती है बच्चों के लिए, मैं बाहर नहीं भेजती हूँ आजकल, और ठंडा मौसम है ना इसीलिए तो बच्चे डांस वगैरह कर लेते हैं। तो जी शाम का टाइम हो चुका है और बच्चों की डिमांड पे आज मैं बना रही हूँ पिज़्ज़ा। काफ़ी दिनों से पीहू कह रही थी बनाने के लिए, तो मैं बना रही हूँ। और पिज़्ज़ा बाज़ार से ऑर्डर करने में बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगती, जो बनाने में मेहनत लगती है। तो यहाँ पे मैंने प्याज और शिमला मिर्च ले लिया, इनको ना मैं बारीक बारीक काट रही हूँ, क्योंकि बच्चे ना मोटे पीस खाते नहीं हैं पिज़्ज़ा के, तो मैंने उनको बारीक बारीक काट चॉप मतलब काट लिया है। और अब मैं ना इनको हल्का सा ना शैलो फ्राई कर दूँगी, जिससे कि ना ये थोड़ा सा गल जाती है। और हाँ, मुझे एक कमेंट सेक्शन आया था कि आप पूजा नहीं करती हो ना शाम की करती हो, तो ऐसा होता है ना पीहू के पापा ही जला देते हैं दिया और मैं हाथ जोड़ लेती हूँ।
हमारे एक प्यारे सब्सक्राइबर ने बोला था कि हम अपने घर में पूजा नहीं करते हैं तो आप देख लीजिए मैंने दीपक जला दिया है और मैं माता रानी के जा रहा हूँ और एक तुलसा माता जी के आगे।
अब एक बंदा मतलब पीहू के पापा ही लगा देते हैं आरती का दिया, तो फिर मैं सोचती हूँ कि मैं हाथ जोड़ लेती हूँ, प्रार्थना कर लेती हूँ, और वो मैं नहीं दिखा पाती हूँ।
वो मैंने दिखा दिया था जब तुम पूजा कर रहे थे। ये लो, ये लेना।
और मेरे पिछले व्लॉग आपने देखे होंगे, ऐसा नहीं है, मैं पूजा भी करती हूँ बहुत सारी।
प्रेयर भी करती हूँ भगवान से, पूजा किसको नहीं चाहिए होती, सब लोग पूजा करते हैं, प्रेयर करते हैं भगवान से कि मुझे ये मिल जाए, मुझे वो मिल जाए, तो सभी लोग पूजा करते हैं। हाँ, कई बार पॉसिबल नहीं हो पाता दिखाना, तो वो मैं नहीं दिखा पाती हूँ। तो यहाँ पे प्याज और शिमला मिर्च है ना, वो मैंने फ्राई करने के लिए रख दी है और थोड़ी सी फ्राई करूँगी, ज़्यादा फ्राई मैं नहीं करूँगी। और बेकरी से ना पीहू के पापा पिज़्ज़ा बेस लेके आए थे और एक ब्रेड लेकर आए थे, दो ब्रेड थे और दो ही पिज़्ज़ा बेस थे उसमें। तो अभी पीहू के पापा ने बोला था कि बताना कौन सा अच्छा है। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले लिया है केचप, मेयोनीज़ और मैं लूँगी pizza pasta sauce. Pizza pasta sauce थोड़ी सी कम है तो वो मैंने प्रेस कर करके निकाली थी और ये इनका पिज़्ज़ा की ना एक सॉस बना ली है और आप इसी तरह घर में बना सकते हो। जो पिज़्ज़ा पास्ता वाली सॉस होती है ना, वो थोड़ी मुझे कम पसंद आती है। जो मैं केचप और मेयोनीज़ वाली बनाती हूँ ना, वो बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। और अगर आप लहसुन खाते हो ना, तो मैंने तो अपने लिए लहसुन थोड़ा सा ग्रेट करा था, शुरू में मैंने आपको दिखाया था। तो मैं तो अपने लिए लहसुन वाली चटनी बनाऊंगी और पीहू के पापा आज नहीं खाएंगे तो देखूंगी उनके लिए रख दूंगी, शाम जब वो रात को आएंगे तो उनके लिए बना दूंगी, अभी वो नहीं है। तो यहाँ पे बच्चों को काफ़ी पसंद है और बच्चों के लिए मुझे मेहनत करना काफ़ी पसंद है। और यहाँ पे पीहू खा रही थी, रियांश खा रहा था और कान्हा, और तीनों बार बार एक पिज़्ज़ा इतनी देर में बनता था और उतनी देर में ही मम्मी ऑर्डर आ जाता था, पिज़्ज़ा खाना है, पिज़्ज़ा खाना है। And by the way pizza बहुत अच्छा बनता है। तो ये जो जिसमें मैं पिज़्ज़ा बना रही हूँ ना, इसमें इतना बढ़िया पिज़्ज़ा बनता है ना, बिल्कुल बाज़ार जैसा। आप कंपेयर ही नहीं कर पाओगे कि मैंने ये घर में पिज़्ज़ा बनाया है। वो तो मैंने आपको दिखा दिया तो आपको लग रहा है, लेकिन आप कंपैरिजन करोगे तो बल्कि बाज़ार से ये मतलब काफ़ी अच्छा बनेगा बाज़ार से, क्योंकि हमने जो इंग्रेडिएंट डाले हैं वो बिल्कुल fresh and neat and clean होते हैं। मैं ये नहीं कह रही बाज़ार के नहीं होते हैं, बट यही है कि बहुत टेस्टी बना था। और जो पिज़्ज़ा बेस था ना, वो भी इतना आजकल पतला आने लगा है ना, तो ज़्यादा हाँ, मोटा नहीं था पिज़्ज़ा बेस, और पिज़्ज़ा बेस का भी बहुत टेस्टी था। तो यहाँ पे पीहू कान्हा बहुत ये बोल रहे हैं कि बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है। और यहाँ पे मैंने भी ट्राई करा था, वाकई में बहुत टेस्टी बना था। और मुझे सिर्फ यहाँ पे आप देख रहे हो ये पीस ही खाने को मिला था, सिर्फ एक पीस। बच्चों को ज़्यादा अच्छा लगा तो फिर मैंने बच्चों को ही खिला दिया, मैंने नहीं खाया। तो यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पे एक और पिज़्ज़ा ले आई हूँ मैं और उसको भी कट करके दे रही हूँ। तीनों यहाँ खड़े इसलिए हैं कि एक एक पीस लेंगे फटाफट और फटाफट खा लेंगे। तो यहाँ पे पिज़्ज़ा बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आप लोग पिज़्ज़ा बनाते हो और नहीं बनाते हो, तो मेरी वाली रेसिपी से आप लोग ज़रूर ट्राई करना। I hope कि आपको ये हेल्पफुल लगेगा। एंड आप इसको ईजिली बना सकते हो, आप इसको ब्रेड पिज़्ज़ा भी बना सकते हो तवे पर। अगर आपके पास ओटीजी नहीं है तो आप इसको तवे पे भी बना सकते हो, दो तवे भी रख सकते हो और तवे के ऊपर जब आप पिज़्ज़ा रखते हो ना, मैंने कई बार दिखाया है वो वाला पिज़्ज़ा भी, तवे वाला। अगर आप आ, मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करोगे तो मैं तवे वाला पिज़्ज़ा भी आपको बना के दिखाऊँगी। अच्छा, जो ब्रेड स्लाइसेस वाला पिज़्ज़ा था ना, वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था। कंपैरिजन टू बेस वाला, जो पिज़्ज़ा बेस था ना, उससे भी ज़्यादा मुझे ब्रेड पिज़्ज़ा वाला अच्छा लगा। और यहाँ पे हमारे सैगल की वाली बेकरी है, सैगल के नाम से, इतने अच्छे ब्रेड आए थे ना, उनका सैंडविच ब्रेड था, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। और यहाँ पे रियांश ने थोड़ा सा खाने के बाद बोल दिया कि मुझे नहीं खाना है, मुझे पराठे ही खाने हैं। तो मैंने उसके लिए गाजर के पराठे, जो मैंने आटा रखा हुआ था, तो मैंने उसके लिए गाजर के पराठे बना दिए, क्योंकि वही है ना, बच्चों की चॉइस के अकॉर्डिंग ही मैं चलती हूँ। देखो बच्चों के लिए ही तो खाना बनाते हैं और किसके लिए बनाते हैं, बच्चों का ही पेट ना भरे तो फिर क्या ही फ़ायदा। और मैंने थोड़ा बहुत ही पिज़्ज़ा खा लिया था तो मैं कुछ नहीं खाऊंगी। मैंने सिर्फ इसके बाद दूध लिया था, that's it. यहाँ पे मेरे पराठे भी बनकर रेडी हो गए हैं, जो कि मैं रियांश को दूंगी एंड किचन को भी क्लीन करेंगे। और ये वाला ब्रेड पिज़्ज़ा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एंड क्रिस्पी बहुत बना था ये वाला, तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था। यहाँ पे मैं ऑरिगेनो डाल रही हूँ, इसके बाद मैं डालूँगी चिली फ्लेक्स, इससे भी ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, जैसे आपको बाज़ार का पिज़्ज़ा खा रहे हो आप। तो मैं यहाँ पे ये कह रही हूँ कि मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर बताना। तो यहाँ पे थोड़ा सा ये प्याज शिमला मिर्च थोड़ी सी ज़्यादा हो गई थी, कोई नहीं, मैं बच्चों के लिए कल बनाऊँगी ना। एक्चुअली कल है क्रिसमस की पार्टी सैटरडे, और आज ये फ्राइडे का व्लॉग है, तो मेरी यूज़ हो जाएगी प्याज और शिमला मिर्च, क्योंकि नेक्स्ट डे मुझे बच्चों के लिए फिर से चाइनीज़ फूड बनाना है, क्योंकि उनका पार्टी है। तो बच्चों को ये होता है ना कि स्कूल में पार्टी है, ये लेके जाना है, वो लेके जाना है, तो बच्चों के लिए नेक्स्ट डे बनाऊंगी ना, तो मैं ये यूज़ कर लूँगी। यहाँ पे मैंने अपना ओटीजी क्लीन कर दिया है, क्योंकि बिना क्लीन करे इसको नहीं रखना चाहिए, क्योंकि नेक्स्ट टाइम जब हम यूज़ करेंगे तो ईजी रहता है, साफ़ रहता है। तो यहाँ पे ये मंदिर के दिए हैं जो दो हैं, क्योंकि मंदिर के दिए मैं हमेशा धो के यहीं पे रखती हूँ ओवन के ऊपर, क्योंकि क्या होता है ना, जब भी जोत जलानी होती है ना, फिर पीहू के पापा या मैं साफ़ धुली हुई जोत रखी रहती है, तो उसी में जोत हम लोग जला देते हैं, क्योंकि दिया तो देखो रोज़ ही बदला जाता है। तो चलिए यहाँ पे किचन भी क्लीन हो गई है बातों बातों में। साथ साथ ही ना मैंने बच्चों को अभी पढ़ने के लिए भी बिठा दिया था, और मैं किचन डीप क्लीन कर लूँगी। बर्तन तो आपने देख ही लिए होंगे, इतने सारे मांजे हैं मैंने। और ये जो सिंक एरिया होता है ना, इन सबको मैं क्लीन ज़रूर करती हूँ डेली। और ये जो स्लिप वाला जो कपड़ा है ना, पोंछने वाला कपड़ा, इसको भी मैं दो से तीन बार दिन में ज़रूर धोती हूँ। चलिए अब आप मेरी रियल वॉइस सुनोगे।
जी तो अब मैं पीऊँगी पानी और करूँगी थोड़ा सा रेस्ट और वीडियो की एडिटिंग भी करूँगी। किचन आप देख सकते हो, किचन हो गई है क्लीन एंड थोड़ा सा अभी मुझे क्या काम करना है, रियांश की कल एक्टिविटी है तो मैं रियांश के लिए ये क्या है, रियांश की ये कैप और ये गिफ्ट वगैरह और कहाँ गया ट्री, वो रखा ट्री। तो ये सब लेकर आए हैं हम लोग जो रियांश लगाएगा ट्री में। ये स्टार में ना वो नहीं लगी हुई, धागा वगैरह नहीं लगा हुआ है, तो मैंने एक छोटा सा धागा लगाया है इसमें ताकि बच्चे, मैं दिखाती हूँ आपको। पिछले साल का मैंने संभाल के रखा हुआ था और इस पे लिखा है मैरी क्रिसमस। कितना प्यारा लग रहा है ना। इसको ना इस साइड पे आना चाहिए, जैसे इस तरीके से गिफ्ट लगा देगा, ये बेल लगा देगा, तो इसका ट्री तैयार हो जाएगा, है ना रियांश? नहीं नहीं कोई नहीं, दिखा रही हूँ तो हाँ लगा रही हूँ।
लगा दिया दादा लगा दिया।
ये रियांश की क्रिसमस ट्री एक्टिविटी होने वाली है जिसका प्रिपेयर मैं बेटा पता नहीं, तो मैं इसका सामान थोड़ा सा अरेंज करके ना रख देती हूँ ताकि मॉर्निंग में कोई दिक्कत ना हो इसको ले जाने में, है ना रियांश? आपकी मैम ने क्या क्या मंगाया था?
हेलो।
ओ, तो देखो रियांश तो लेके जाएगा। रियांश आप तो क्या लेके जाओगे? आप लेके जाओगे सेंटा?
सेंटा की कैप और क्रिसमस ट्री का सामान और क्रिसमस ट्री.
हाँ मीन्स मतलब हो गया आपका कि क्रिसमस ट्री एक्टिविटी का है आपकी। और पीहू को बनाना है कार्ड, जो कि पीहू ने थोड़ा सा यहाँ पे कार्ड को बना लिया है और ये पीहू की हेल्प करी है मैंने। कितना प्यारा लग रहा है, आप कमेंट करके बताना। एक्चुअली क्या होता है ना, इतनी सारी ड्राइंग अगर हम पीहू का कह रही थी मैं स्कूल में ही कर लूंगी, बट मैंने बोला नहीं थोड़ी सी ड्राइंग आप यहीं पे करके जाओ, इसमें आप कलर कर।
और इसके अंदर नाम आप।
पीहू ने एक और सरप्राइज है वो आपको कल दिखाएंगे, जो थोड़ा सा यहाँ पे ही बनाया है पीहू ने, उसके बाद फिर वो कल करेगी एक्टिविटी। चलो ये अपना कार्ड रख लो कल के लिए। अभी जल्दी से गुड नाइट कर दो, कल मिलेंगे हम।
Good night.
Good night.
Bye bye.
Bye
Morning के ब्रेकफास्ट में मिलती हूँ मैं बच्चों को लंच में। बच्चों को लंच में देने वाली हूँ मैं सरप्राइज, और बच्चों की डिमांड पे देने वाली हूँ, है ना बच्चों? आप ही ने बोला है ना दोनों ने मुझे कि क्या क्या चाहिए हमें, तो जो जो इन्होंने बोला ना वो मैं मॉर्निंग में इनके लंच में बनाने वाली हूँ। और अपने पापा के साथ ये काफी सारी चीजें लेकर आए थे क्योंकि कल है इनकी Christmas party.
party party boy party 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 boy.
Party party. चलो चलो हो गया, अब आप सोने चलो।